गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज मैं जो आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ, उसका नाम है प्रतियोगिता। जंगल के सभी जानवर विद्यालय जाते थे। एक जंगल था, उसमें जितने भी जानवर थे, सब उनका भी एक स्कूल था आपकी ही तरह। वो सब स्कूल जाते थे। प्रतिदिन प्रतिदिन उन्हें एक ही तरह की वर्दी पहनकर मतलब ड्रेस पहनकर आना होता था। एक दिन उनके स्कूल में एक कंपटीशन था मतलब एक प्रतियोगिता थी, जिसमें सभी जानवरों को अपनी मनपसंद पोशाक में आना था मतलब फैंसी ड्रेस कंपटीशन। सारे जानवर बहुत खुश थे। उनके पास तो वैसे ही सुंदर शरीर था, जैसे कि जो वर्दी की तरह ही लगता था, जैसे जेवरा के पास काली और सफ़ेद धारियाँ, जिसे देखकर सब खुश होते हैं, सबको अच्छा लगता है तो उसकी तो अपने आप में ही एक ड्रेस थी, बहुत प्यारी सी। जिराफ के बदन पर सुंदर पीले धब्बे थे, जो बहुत ही अच्छे लगते थे। और खरगोश खरगोश तो अपनी कोमल और सफ़ेद रुई जैसी बालों के कारण वैसे ही बहुत प्यारा लगता था, है ना? वैसे फिर ऊपर से वो ड्रेस पहन ले तो और भी प्यारे लगने लगते। परंतु उनका ही एक फ्रेंड था, वो था हाथी। वह बेचारा बहुत दुखी हुआ। जैसे ही उसने सुना कि सभी प्यारे प्यारे अच्छे अच्छे कपड़े पहनकर आएँगे तो वह बहुत दुखी हो गया। वह बड़ा परेशान था। उसे लगा कि उसका शरीर तो वैसे ही बदरंग है, वह बिल्कुल भी सुंदर नहीं दिखेगा, अब वह क्या करे, कैसे सुंदर दिखने, दिखे। तभी उसकी बहुत प्यारी सी मित्र जो तितलियाँ, वहाँ पर तितलियाँ आई। उन्होंने देखा कि हमारा मित्र तो बहुत दुखी बैठा हुआ है। वो जल्दी से उनके पास आई और बोली, हाथी भाई हाथी भाई, तुम इतने उदास क्यों हो? क्या परेशानी है? हमें बताओ, हम तुम्हारे मित्र हैं, तुम्हारी परेशानी दूर करेंगे। तो हाथी बोला, देखो ना, किसी भी पशु का सुंदर पोशाक की आवश्यकता नहीं है, उनके शरीर तो वैसे ही बहुत सुंदर हैं, परंतु मैं, मेरे पूरे शरीर पर एक जैसा ही रंग है, वो भी कैसा अजीब लगता है। तुम ही बताओ, ऐसे में प्रतियोगिता क्या मैं जीत पाऊँगा? मैं तो कभी नहीं जीत पाऊँगा। बेचारा हाथी बहुत दुखी हो गया। परंतु उसकी जो मित्र थी तितलियाँ, वह बोली, तुम चिंता क्यों करते हो? जो तुम्हारे पास है ना, वह किसी के पास नहीं है। तुम बेझिझक होकर उस दिन विद्यालय आना और कंपटीशन में भाग लेना। प्रतियोगिता का दिन आ गया। सभी जानवर विद्यालय की ओर चल पड़े। आज तो विद्यालय की शोभा ही निराली थी। सारे जानवर रंग बिरंगे रंग बिरंगे कपड़े पहनकर आए थे।
अब सभी रंग बिरंगे दिख रहे थे। जिराफ हो या जेबरा, सभी ये सोच रहे थे कि प्रतियोगिता में वे ही जीतेंगे, वे ही जीतेंगे। इतने में चिंगाड़ सुनाई दी। सब लोग उधर देखने लगे, अरे ये तो अपना हाथी है। सब उसको देखकर हंस दिए, हा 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 हा, इसे तो देखो कैसा अजीब लग रहा है, एक ही कलर का पूरा का पूरा, वो भी बदरंग बदरंग की तरह। पूरा शरीर बस एक सा है, ना तो कोई धारी है ना इसमें कोई सजावट है। सब बेचारे का मजाक बनाने लगे। पर हाथी बहुत दुखी हो गया और वह रुआंसा हो गया और जाने के लिए चल पड़ा कि मुझे यहाँ नहीं रुकना, मुझे तो घर वापस जाना है। पर तभी क्या होता है, जैसे ही वह मुड़ा, हजारों तितलियां उसकी जो मित्र थी आ गई और वो आकर रंग बिरंगी तरह तरह की तितलियां प्यारी प्यारी और हाथी के पूरे शरीर पर आकर बैठ गई। अच्छे फ्लावर बना बना कर यहाँ वहाँ सूंड पर, सर पर, पीठ पर, सब पर बैठ गई, चिपक गई उसके शरीर से। उन्होंने और उन्होंने अपने पूरे पंख फैला लिए, प्यारे प्यारे पंख फैला लिए। इतनी सुंदर पोशाक देख हाथी तो खुशी से फूला ना समाया। अब हाथी का शरीर इतना प्यारा लग रहा था, जितने भी वहाँ जानवर थे सबसे ज़्यादा सुंदर हाथी लग रहा था। और वे सब वहाँ पर उसका मनोबल बढ़ाने लगी, हाथी भाई, हाथी भाई, हाथी भाई कहने लगी। इतना प्यारा नज़ारा देख सभी ने ज़ोरदार हाथी के लिए तालियां बजाई। हाथी मुस्कुरा उठा। तितलियों के प्यार ने उसे पूरा का पूरा सजा दिया। तितलियां उसे देखकर खुश हो गईं कि हमारा प्यारा हाथी अब कितना अच्छा लग रहा है। अब बताइए बच्चों, आपकी समझ में वो प्रतियोगिता कौन जीता होगा? है ना, हाथी ही जीता वो है प्रतियोगिता। सभी ने हाथी के लिए ताली बजाई। हाथी ने अपने मित्र को धन्यवाद दिया और ईश्वर का शुक्रिया अदा किया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है, कभी भी हमें अपने कोई भी कमी को देखकर दुखी नहीं होना चाहिए, बल्कि हर कंपटीशन में आगे आना चाहिए। Thank you, bye bye.